हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Himalaya Koflet SF linctus या सिरप के बारे में। जी हाँ, हिमालय का कॉफलेट एसएफ लिंक्टस एक ऐसी मेडिसिन, ऐसी दवाई होती है जो कि सूखी खांसी, गीली खांसी, सर्दी जुकाम, गले में जो खराबी होती है, ब्रोंकाइटिस होता है, एलर्जी होती है या आपके लंग से रिलेटेड जो भी दिक्कत होती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है, वहां पे हिमालय कॉफलेट एसएफ लिंक्टस या सिरप एक कंप्लीटली आयुर्वेदिक और हर्बल मेडिसिन की तरह वर्क करती है और आपकी सारी समस्याओं से निवारण देने का काम करती है। तो आज के वीडियो में बात करेंगे हिमालय कॉफलेट एसएफ लिंक्टस या सिरप के अंदर main API, main salt, main content क्या क्या मिला होगा, इसका उपयोग कहां कहां देखने को मिलता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस सिरप, इस लिंक्टस की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, हिमालय का कॉफलेट एसएफ लिंक्टस या सिरप बहुत ही अच्छी मेडिसिन मानी जाती है, जिसके अंदर main salt, main API, main content दो के दोनों यहाँ पे नेचुरल कंटेंट मिले होंगे। सबसे पहला है तुलसी और यस्ती मधु, इन दोनों के द्वारा ये हमारा कॉफलेट सिरप बनाया जाता है। हिमालय ड्रग कंपनी इसके मैन्युफैक्चर होते हैं। रूम टेम्परेचर पे इसे स्टोर किया जाता है और 100 ml के लिंक्टस या सिरप के बॉटल की कीमत लगभग हंड्रेड रुपए के आसपास आ जाती है। बात करेंगे इसके उपयोग की। जी हाँ, ये कॉफलेट एसएफ लिंक्टस मेनली आपके प्रोडक्टिव और ड्राई कफ, जी हाँ, जो आपका प्रोडक्टिव कफ है, ड्राई कफ है, सूखी खांसी, गीली खांसी, जो हमारे लंग से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, खांसी को यानी मेनली खांसी को रिड्यूस करने में, उसको ट्रीट करने में, खासकर डायबिटिक पेशेंट में जो खांसी आती है तो वहां पे हिमालय का कॉफलेट सिरप दिया जाता है। साथ ही साथ इसके अंदर एंटी टसिव, एंटी टसिव प्रॉपर्टी होती है, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है, एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है और कफ को सप्रेस करने की प्रॉपर्टी होती है। यानी कि जो आपका बलगम वगैरह आता है, जो कफ बनता है, उसको क्या करता है, रोकता है। साथ ही साथ एंटीसेप्टिक यानी गले में जब खराश हो जाती है, गले में जब इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसको ठीक करेगा। साथ ही साथ कफ को सप्रेस करने के लिए ये कॉफलेट सिरप बहुत ही बेनिफिशियल मानी जाती है। बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। देखिए, जो अलग-अलग कंटेंट है दोनों का अलग-अलग रोल है। सबसे पहले बात करेंगे तुलसी की, तो तुलसी के अंदर एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी होती है। जी हाँ, जो हमारे खांसी के कारण जो दिक्कतें होती हैं, एलर्जी होता है, जो हमारा कफ बनता है, उसमें ये हमारा तुलसी वर्क करता है, जिससे हमारा ऐसे पॉलन, यानी कि ये क्या करता है, किसके अगेंस्ट वर्क करता है, पॉलन इंड्यूस्ड ब्रोंकोस्पाज्म। जी हाँ, जब लंग्स के अंदर जो ब्रोंकाई होती है उसमें स्पाज्म हो जाता है, किसके द्वारा जो पॉलन होते हैं उसके अगेंस्ट ये वर्क करती है। ब्रोंकाइटिस के केस में बहुत ही बेनिफिशियल मानी जाती है और ढेर सारा इसका क्या होता है, फार्माकोलॉजिकल प्रॉपर्टी भी होता है। यस्ती मधु की बात कर लें तो इसके अंदर एंटीटसिव या एक्सपेक्टोरेंट वाली प्रॉपर्टी होगी, एक्सपोरेंट की प्रॉपर्टी होगी, immune enhancing property, immune system को इनहांस करता है यस्ती मधु, जिससे आपका जो कफ है उसको रिलीव करने में बहुत ही आसानी मिलती है। तो इस प्रकार से जो तुलसी है, यस्तुमधु है, अपना अपना रोल प्ले करते हैं और आपके कफ को, सूखी खांसी, जो गीली खांसी होता है, बलगम होता है, जो आपका गले में खराश हुआ, गले में जो इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन हुआ, उसको ठीक करने का काम करेगा।
बात करेंगे इसके डोजेस की तो मेनली इसका डोज आपके डॉक्टर के सलाह के बाद अगर होगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। नॉर्मल डोज की बात कर लें तो एक से दो चम्मच आप ले सकते हो। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ प्रिकॉशन की तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा कंज्यूम न करें। बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखना चाहिए। इस्तेमाल करने से पहले इसके लेबल का डायरेक्शन अच्छे से जरूर पढ़ें। इस्तेमाल करने से पहले इसके बॉटल को अच्छे से चेक करें ताकि पूरी मेडिसिन अच्छे से मिल जाए। बात करेंगे साइड इफेक्ट की, तो जैसा कि हमने बताया हिमालय के कॉफलेट एसएफ सिरप के अंदर सब के सब नेचुरल और आयुर्वेदिक और हर्बल कंटेंट है, तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, जो कि ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, गीली खांसी के सिरप की अपेक्षा बहुत ही अच्छा विकल्प माना जाता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका हिमालय का कॉफलेट एसएफ लिंक्टस या सिरप, जो कि आपके सूखी खांसी, गीली खांसी, गले में जो खराश होता है, बलगम होता है, जो सर्दी जुकाम उससे एलर्जी होती है, और भी जो ब्रोंकाइटिस यानी ब्रोंकाई से रिलेटेड जो समस्या होती है, उसमें ये सिरप, ये लिंक्टस बहुत ही अच्छा असर दिखाता है और डॉक्टर इसे बहुत ही ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं। इस सिरप की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला सिरप किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। इसी तरीके से हिमालय के और जितने भी प्रोडक्ट, डाबर के प्रोडक्ट, वैद्यनाथ के प्रोडक्ट, साथ ही साथ अंग्रेजी दवाइयों की जानकारी चाहिए तो आप इस प्लेलिस्ट को एक बार जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.